नमस्कार साथियों, एक बार फिर मैं CADeepankarSamaddar, चार्टर्ड अकाउंटेंट, आपका दोस्त और बिजनेस ग्रोथ एसोसिएट। आपको बता दूं कि माइक्रो फाइनेंस बिजनेस में जो कलेक्शन रेशियो 93.4% है ऑल ओवर इंडिया, और बैंकिंग सेक्टर में जो एवरेज कलेक्शन रेशियो वो 70% के आसपास है। इसका मतलब कलेक्शन माइक्रो फाइनेंस का बहुत ज्यादा है, उसमें डूबने के चांसेस थोड़े से कम रहते हैं। हाँ, वो Unsecured जरूर रहता है, लेकिन उसके बाद भी वहां पर इंडिपेंडेंस रहता है। ईमानदार लोग होते हैं जिनको हम लोग लोन देते हैं, ज्यादा पैसा नहीं देते हैं, इसी कारण वो वापस चुका देते हैं। और भी एक चीज बता दूं, उनको अपना क्रेडिट स्कोर खराब होने का भी डर रहता है, क्योंकि जीवन भर उनको काम करना है, आगे बढ़ना है और लोन चाहिए। देखिए, ये फाइनेंस बिजनेस इतना इंटरेस्टिंग है और इतना ज्यादा पावरफुल है कि इसमें मैक्सिमम लोगों को फायदा होता है। फायदा किसको होता है? जो बिजनेस कर रहा है उसको भी फायदा होता है, जिसको लोन मिल रहा है उसको भी फायदा होता है। कैसे होता है? अगर कोई व्यक्ति साहूकार से पैसा ले रहा था जो कि 5% से 10% पर मंथ अगर वो चार्ज कर रहा था फिक्स में, तो आप ये समझो कि अगर उसको रिड्यूसिंग में रखेंगे तो 20% के आसपास चार्ज कर रहा था। लेकिन अगर माइक्रो फाइनेंस आ जाता है, 1%, 1.5%, 2% के आसपास उसका कॉस्टिंग हो जाता है और लगभग 5 गुना कम में उसका काम बन जाता है। इसी कारण वो ईमानदारी से चुका पाता है, अपना भी पेट भर पाता है और कंपनी को भी पैसा दे पाता है। तो दोस्तों, ये माइक्रो फाइनेंस बिजनेस की ट्रेनिंग अभी स्टार्ट होने वाली। मैं आपको बता दूं कि इसमें बेसिकली क्या-क्या चीजें हम लोग करते हैं। इसमें सबसे पहले रूल्स, रेगुलेशन और लॉ के बारे में कंप्लीट जानकारी हम लोग प्रोवाइड करते हैं। उसके बाद मैनेजमेंट कैसे करना है वो बातें होती है, डॉक्यूमेंटेशन के बारे में कंप्लीट चर्चा होती है, लोन कैसे देना है उसके बारे में जानकारी देते हैं, डिसबर्समेंट का कंप्लीट प्रोसीजर बताते हैं, आपको स्टाफ जो रखने हैं, स्टाफ रखकर कौन-कौन से उनसे काम कराने हैं, वो सारी चीजें आप लोगों को बताते हैं। इसके अलावा आप लोग कहां से कैपिटल अरेंज करोगे ये भी बातें होती है। और अनलिमिटेड क्वेश्चन आप लोग जो पूछोगे, अनलिमिटेड क्वेश्चन आप जो पूछोगे वो सारा आंसर आप लोगों को मिलने वाला है इस 30 डेज के प्रोग्राम में। इसके अलावा मैं आपको बता दूं 15 से ज्यादा videos आपको मिलने वाले हैं और हफ्ते में 2 दिन आपके क्वेरीज के आंसर दिए जाएंगे और 4 मीटिंग हमारी ऑनलाइन होने वाली इस दौरान, ताकि आप अच्छे से कनेक्ट हो पाए, अच्छे से चीजों को समझे। कहीं कुछ रह गया तो भी मुझसे बात कर सकते हैं और अपने बिजनेस को अच्छे से कर सकते हैं, जीत सकते हैं। और ये माइक्रो फाइनेंस जबरदस्त बिजनेस है। मैं फिर से बता दूं, अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तुरंत दिए गए नंबर पे Whatsapp करिए या फिर वर्किंग आवर में कॉल करिए। आपकी मदद करने के लिए हमारी टीम तैयार है और ज्यादा से ज्यादा लोगों तक ये सेवा पहुंचाने का जो मिशन आपने लिया उस मिशन को जरूर पूरा करिएगा, क्योंकि भारत में ये फाइनेंस बिजनेस जो है ये भारत की जान है, जिसमें बैंक का कवरेज हर जगह नहीं हो पाता। इसी कारण ये माइक्रो फाइनेंस का काम lower middle class, lower class और गरीबों के लिए काफी ज्यादा फ्रूटफुल है। तो आप न सिर्फ व्यापार कर रहे हो, न सिर्फ प्रॉफिट कमा रहे हो, बल्कि आप कहीं ना कहीं पे लोगों की बहुत ज्यादा मदद भी कर रहे हो। तो सीखिए, बढ़िए। आप जानते हैं मेरा मिशन है हमेशा आप लोगों की मदद करना और समय पर सारी जानकारी देना। तो बने रहिएगा मेरे साथ। आपका दिन जबरदस्त और शुभ हो।